रेस्टोरेंट जैसे Chicken tikka biryani घर पे बनानी है, लेकिन ना तो तंदूर है ना ओवन है, तो हम ग्रिल कैसे करें। आज मैं आपको बताऊंगी एकदम सिंपल रेसिपी जिससे आपके टिक्के जो है वो बहुत ही बढ़िया बनेंगे और आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही कोयले की ज़रूरत पड़ेगी, फिर भी इसमें एक अच्छा सा स्मोकीनेस आएगा। रेसिपी जो है वो मैंने स्टेप वाइज बताई है, तो आपको उसी तरह फॉलो करनी है। ऐसे मैं टिप्स भी आपके साथ शेयर करूंगी जिससे आपका एकदम परफेक्ट Barista बनेगा, साथ ही एकदम बिरयानी के खिले खिले चावल बनेंगे जिससे आपकी बिरयानी बहुत ही बढ़िया बनेगी। और इसे कैसे बनाना है, किस स्टेप के बाद में क्या करना है, वो भी मैंने इसमें बताया है। तो सबसे पहले तो हमें मैरिनेट तैयार करना है। तो यहाँ पे मैंने लिया है टंगा हुआ दही और उसमें मैं मसाले डाल रही हूँ। तो यहाँ पे हम डाल रहे हैं Kashmiri lal Mirch, साथ ही धनिए की पाउडर, Garam masala, लाल मिर्च जो कि तीखी होती है। फिर उसके बाद में हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा Chaat Masala, थोड़ी सी हल्दी की पाउडर और उसी के साथ भुने हुए जीरे की पाउडर डालेंगे। अब यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन और मिर्च को पीस लिया है और उसकी पेस्ट भी हम इसमें डालेंगे। और इसमें फिर हम डालेंगे तेल। आपके पास अगर सरसों का तेल है तो आप डाल सकते हैं, नहीं है तो आप जो भी तेल आपके पास अवेलेबल है वो डाल सकते हैं। जो भी क्वांटिटी है Ingredients की वो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी और वीडियो के नीचे भी आपको वो लिखी हुई मिल जाएगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। अब इस मिक्सचर को एकदम अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसमें डालना है स्वादानुसार नमक, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर उसके बाद में हमें इसे अच्छे से मिक्स करके ये मैरिनेट जो है वो हमें चिकन पे लगाना है। तो चिकन जो है वो मैंने आधा किलो चिकन लिया है जो कि बोनलेस है और उसका पानी मैंने एकदम अच्छे से ड्रेन कर लिया है। और इस पे हम ये मैरिनेट लगाएंगे। इसे लगा के आपको करीबन तीन से चार घंटे के लिए रखना है, लेकिन अगर आपके पास उतना टाइम नहीं है तो मिनिमम एक घंटे के लिए आपको मैरिनेट करके छोड़ देना है। और चिकन के जो पीसेस आप लोगे वो मिड साइज़ होने चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़े पीसेस आपको नहीं लेने हैं, इस बात का सिर्फ ख्याल रखना है आपको। अब जो है हम Barista बनाने की तैयारी करते हैं। तो उसके लिए प्याज जो है वो काट लेना है। ये देखिए इस तरह लंबाई में प्याज काटना है और प्याज की जो हमारे पीसेस हैं तो वो देखिए आपको इस तरह खोल देने हैं, उसके एक एक लेयर्स खोल देने हैं और इस तरह से हमें प्याज काट लेना है। अब इसमें हम डालेंगे करीबन डेढ़ टीस्पून जितना नमक और इसे एकदम अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। ये जो प्याज हमने मिक्स किया हुआ है उसका पानी छूटने लगेगा और उसका पानी छूटने के बाद Barista बहुत ही बढ़िया बनेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गर्म पानी लिया है और उसमें मैं केसर भिगो रही हूँ रंग के लिए। आप पानी के जगह पे दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसे भिगो के आपको साइड में रख देना है, जब तक बाकी तैयारी होगी केसर अच्छे से रंग छोड़ेगा।
अब जो प्याज है यानी Barista बनाना है तो वो प्याज जो है उसका सारा पानी आपको निचोड़ लेना है, एकदम बढ़िया तरीके से पानी निचोड़ लेना है। उससे क्या होगा, आपका प्याज जो है वो अच्छे से क्रिस्पी भी होगा और उसको फ्राई होने के लिए कम टाइम लगेगा। तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है और फिर उसकी आंच जो है वो मीडियम रखनी है और फिर मीडियम आंच पे हमें ये प्याज जो है वो फ्राई करना है। प्याज फ्राई करते समय बीच में एक दो बार इसे चलाना है, कंटिन्यूस चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बीच बीच में थोड़ा सा चलाना है और ये देखना है कि प्याज जो है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो रहा है, ज़्यादा डार्क नहीं करना है वरना वो कड़वा लगने लगेगा। तो इस स्टेज पे हमें प्याज को निकाल लेना है। ये देखिए आपका बढ़िया सा Barista बनेगा और एकदम ही क्रिस्पी बढ़िया Barista बनके तैयार हो जाएगा। अब इसके बाद हमें चावल को भिगोना है, तो मैंने चावल को अच्छे से धो लिया है और उसे भिगो के रख के रख दिया है। चावल को हमें करीबन 50 मिनट के लिए भिगोना है। तो इस स्टेज पे हमने चावल भिगो के रख दिए। तो चलिए जब तक चावल भीग रहे हैं हम टिक्का बनाते हैं। इसीलिए मैंने आपको कहा कि आप स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को देखिए, कब कौन सी स्टेप करनी है ये मैंने प्रॉपरली इसमें बताया है, तो उसी हिसाब से आप करोगे तो आपका एकदम परफेक्ट बिरयानी बन के तैयार होगी और कोई भी चीज़ आगे पीछे नहीं होगी। मैंने स्कीवर पे टिक्के लगा लिए हैं, आप चाहे तो वुडन स्कीवर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसको पानी में भिगोना पड़ता है और वो बहुत जल्दी जो है वो फायर यानी कि आग पकड़ लेते हैं। तो इसीलिए मैंने स्टील के स्कीवर्स यूज़ किए हैं और इस तरह से एक जाली लेकर मैंने उस पर चिकन पकने के लिए रख दिया है। तो अभी चिकन पकना चाहिए, इसीलिए आपको आँच जो है वो धीमी रखनी है, मीडियम से लेकर धीमी ही रखनी है। ज़्यादा बड़ी आंच करोगे तो ऊपर से चिकन काला हो जाएगा और वो पकेगा नहीं। और चिकन पकाते समय इस तरह से मैं इसे मेल्ट किया हुआ बटर लगा रही हूँ, आप घी भी लगा सकते हैं, जो जो भी आपको पसंद हो। इससे आपका चिकन जो है वो अच्छे से पकेगा, टेंडर रहेगा, जूसी रहेगा। और ये जो चिकन है वो इस तरह से आपको अल्टी पल्टी करके अच्छे से पका लेना है। एक बार चिकन पक जाए तो उसमें स्मोकीनेस अपने आप आ जाएगा, क्योंकि आप इसे गैस पे पका रहे हैं। सेवेंटी परसेंट एटलीस्ट आपका चिकन जो है वो पक जाना चाहिए इस प्रोसेस में। और ये देखिए कितने बढ़िया टिक्के बन चुके हैं। अब इसे आप साइड में निकाल लीजिए। अब एक पतीले में मैं ले रही हूँ तेल, जिसमें हमने प्याज को फ्राई किया था, वही वही तेल में ले रही हूँ, क्योंकि उसमें एक प्याज का फ्लेवर आ जाता है। उसमें लंबाई में कटा हुआ प्याज डाल दिया है मैंने और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो। ये हम बना रहे हैं टिक्का की ग्रेवी। तो उसके लिए प्याज अच्छे से भून लिया है। उसके बाद में हम डालेंगे लंबाई में काटा हुआ टमाटर और साथ ही थोड़ा सा नमक, ताकि ये बहुत अच्छे से पक जाए और अपना पानी छोड़ दे। तो इस तरह से हमने टमाटर भी डाल दिया और टमाटर को भी हमें पकाना है और ये देखना है कि टमाटर जो है वो एकदम अच्छे से पक जाए। अगर ये ठीक से पके नहीं है तो इसे और पका के फिर हम इसमें आगे प्रोसेस करेंगे। अब यहाँ पे जो हमारा मैरिनेट बचा था उसमें मैंने थोड़ा सा और दही डाल दिया है। उसमें मैं डाल रही हूँ बिरयानी मसाला, इससे में बिरयानी का स्वाद आएगा।
और अगर आपको थोड़ा तीखा पसंद है तो आप यहाँ पे एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसे एकदम अच्छे से मिक्स करके हमें इसे डालना है मसाले में। यानी देखिए प्याज और टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। अब इसे हम डाल देंगे मिक्सचर प्याज और टमाटर पे, ताकि हमारी जो बिरयानी की ग्रेवी है वो बढ़िया बने। तो ये देखिए मसाले वाला दही इसमें चला गया, उसको भी चला के थोड़ा सा हम पका लेंगे। और एक बार ये ग्रेवी बन जाए फिर उसमें हम टिक्का डालेंगे। तो ये ग्रेवी बन चुकी है, इसमें चिकन के टिक्का डाल के उन्हें मिक्स कर देंगे। सिर्फ कोट कर लेना है, ज़्यादा हमें इसे अभी पकाना नहीं है। और फिर इसे साइड में रख दीजिए। एक पतीले में पानी लेकर उसे गर्म करने के लिए रखिए और उसमें सारा जो खड़ा मसाला होता है वो डालेंगे। इसकी लिस्ट भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। और फिर नमक डालना है, नमक इतना डालना है कि पानी थोड़ा खारा हो जाए। फिर उसमें डालेंगे घी और फिर उस पर निचोड़ेंगे हम थोड़ा सा नींबू का जूस, और ये नींबू जो है वो भी उसमें डाल देंगे। नींबू से आपके चावल खिले खिले बनेंगे और साथ ही वो सफ़ेद भी दिखेंगे, बहुत ही बढ़िया पकेंगे आपके चावल। तो इस तरह से मैंने उसमें चावल डाल दिए। एक बार पानी में उबाल आए फिर ही आपको चावल डालना है। और फिर चावल डालने के बाद थोड़ा सा मैंने हिला दिया, एकदम आपको हल्के हाथों से करना है ताकि आपके चावल जो है वो टूटे ना। और फिर आपको ना इस तरह से निकाल के चेक करना है, तो चावल भी करीबन सेवेंटी टू एटी परसेंट पक जाने चाहिए। आप इस तरह देख सकते हैं या तो आप खा के भी देख सकते हैं। चावल पक जाए तो फिर आपको गैस जो है वो बंद कर देना है। और नींबू का जो हमने इसमें छिलका डाला था वो छिलका आपको निकाल लेना है। और अगर आपको पसंद नहीं है तो जो खड़े मसाले बड़े-बड़े वाले होते हैं वो आप निकाल लीजिए। अब चलिए लेयरिंग करते हैं। तो हमने सबसे पहले डाला है चिकन पे Barista. Barista के बाद हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और उसी के साथ हम डालेंगे बारीक कटा हुआ पुदीना। पुदीना मिस मत कीजिए, उससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो पुदीना ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। अब जो चावल हमने पकाए थे उसमें से आधे चावल हम अब डालेंगे बिरयानी पे, यानी कि हमारे चिकन पे हम ये आधे चावल डालेंगे। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, आपको पहले चिकन बना के रेडी करके रखना है और जब आप चावल उबालोगे तो जैसे ही आप चावल का गैस बंद करते हैं तुरंत आपको बिरयानी की लेयरिंग करनी शुरू करनी है, क्योंकि अगर आप वैसा नहीं करोगे तो चावल ज़्यादा पकेंगे और फिर आपकी बिरयानी अच्छी नहीं बनेगी। यहाँ मैंने आधे चावल यहाँ पे लगा लिए हैं। अब इसके ऊपर हम फिर से Barista डालेंगे, लेयर करना है तो हम बरिस्ते का लेयर बनाएंगे। फिर उसके ऊपर फिर से हम डालेंगे हरा धनिया और साथ ही में चॉप किया हुआ पुदीना।
और इन सब चीज़ों पे हमें फिर से जो बचे हुए चावल है वो डालने हैं। तो आप ये बात ज़रूर ध्यान में रखें कि चावल पानी से निकलते ही आपके बिरयानी वाले बर्तन में जाने चाहिए। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, यहीं पे हम लोग गलती कर देते हैं और फिर हमारी बिरयानी बाहर की बिरयानी जैसी बनती भी नहीं है। तो ये देखिए अभी ऊपर का लेयर भी लग चुका है। अभी इस पर हम डालेंगे घी, ये आपके हिसाब से आप डाल सकते हैं जैसे आपको पसंद हो। और फिर उस पर हम डालेंगे केसर का पानी जो हमने बनाया था। जैसे मैंने आपको कहा दूध में भी आप इसको भिगो के इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आप इस पर डालेंगे फिर से Barista और फिर पुदीना और हरा धनिया, ऐसे ही हमें ये भी लेयर कर देना है और फिर हमें प्लेट रख के इसे पकाना है। तो यहाँ पे मेरा जो बर्तन है वो परफेक्ट बिरयानी का बर्तन है, लेकिन आप इसके अंदर एल्यूमिनियम फॉइल लगा के फिर प्लेट रख के उस पर फिर कोई तो वजनी आपको कोई भी चीज़ रखनी है। यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने एक तवा रखा है, तवे पे मैंने बर्तन रखा है। पहले पाँच मिनट के लिए आँच एकदम ज़्यादा रखनी है फुल, और फिर बीस मिनट के लिए कम आँच रखनी है और फिर उसे पका लेना है। और मैंने गैस बंद करने के बाद भी इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही रखा था, फिर मैंने इसे खोला है। तो ये देखिए कितने बढ़िया चावल खिले खिले बन चुके हैं और ये देखिए इतनी बढ़िया हमारी बिरयानी बन चुकी है। मैं प्लेट में निकाल के भी आपको दिखाऊंगी। बहुत ही बढ़िया बिरयानी बन चुकी है। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो उन्हें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.